आज हम सीखेंगे Prepositions of time, यानी समय को जो भी रिप्रेजेंट करती हैं preposition, वो आज इस वीडियो में आप सीखेंगे। कौन कौन सी Time के लिए Prepositions है? At, on, in, before, after, during, by, for, since, through, till, until, with, within, from. ये सभी Prepositions time के लिए यूज़ की जाती है। At, on, in, before, after, during, by, for, since, through, till, until, with, within, from. आपको इस वीडियो में आज Prepositions of time बिल्कुल अच्छे से पढ़ाया जाएगा। आप पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, सभी को एग्जाम्पल के थ्रू समझाया जाएगा। कहाँ पर यूज़ करना है, किस Time पे यूज़ करना है, ये पूरा इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा। सबसे पहले हम पढ़ेंगे at, A T, at. At कब यूज़ होती है? हमने ये पढ़ा कि at time, point of time यानी Time को बताने के लिए यूज़ की जाती है। पर किस Time को बताने के लिए यूज़ की जाती है? तो घड़ी के निश्चित समय को बताने के लिए हम एट का यूज़ करते हैं। एट का यूज़ कब करते हैं? घड़ी के निश्चित समय को बताने के लिए हम एट का प्रयोग करते हैं। और दूसरा प्रयोग एट का, चौबीस घंटों की अवधि में बताए गए समय से पूर्व। जब समय से पूर्व की बात की जाए वहाँ पर भी at. Example, the sun rose at six A M, यानी सूरज सुबह छः बजे उदय होता है। The sun rose at six A M. यहाँ पर यहाँ पर सुबह की बात हो रही है। सुबह भी क्या है, एक निश्चित Time है। सुबह भी क्या है, सन, सूरज, सूरज का जो उगने का समय है वो भी निश्चित Time पर है, सिक्स ए एम। यहाँ पर निश्चित Time बताया गया है सिक्स ए एम। तो सिक्स ए एम बताया, इसलिए हम उसके पहले एट का यूज़ करेंगे।
और at nine, at the age of six, at noon, at midnight, तो ऐसे ये भी एग्जाम्पल है जिनसे आप एट, जिसमें एट का यूज़ किया गया है। दूसरा है On. On को हम कब यूज़ करते हैं सेंटेंस में? Before डेज एंड डेट्स, यानी जब दिनों या दिनांकों से पूर्व का तात्पर्य समय बिंदु से है। जैसे on Monday, on Sunday, on Deepavali, on the Republic Day, on seventh instant या ऑन फिफ्टीन ऑफ अगस्त। जब ऐसी बात कही जाए वहाँ पर आप ऑन का यूज़ करेंगे, यानी दिनों और दिनांकों से पूर्व ऑन का यूज़ किया जाता है। दिनांक और दिन के दिन के पहले ऑन का प्रयोग। Example, Ram will go to Jaipur on Monday. यहाँ पर हमने मंडे के पहले ऑन Prepositions का यूज़ किया है। किसका यूज़ किया है? ऑन, ओ एन, क्योंकि हमने हमने अभी पढ़ा कि दिनांक, यहाँ पे दिन, यहाँ पे दिन है, दिन क्या है? मंडे है, तो मंडे से पूर्व हमने पढ़ा ऑन का यूज़ किया जाता है। Ram will go to Jaipur on Monday. Ram सोमवार को जयपुर जाएगा। इन, इन कब यूज़ किया जाता है? महीनों, ऋतुओं व वर्षों से पूर्व इन का यूज़ किया जाता है। इन का प्रयोग कब किया जाता है? महीनों, ऋतुओं और वर्षों से पूर्व। एग्जाम्पल यानी मंथ, सीजन्स एंड ईयर्स के पूर्व इन का प्रयोग किया जाता है। जब ईयर, सीजन्स एंड मंथ की बात कही जाए वहाँ पर इन का प्रयोग किया जाता है। Example, we took exams in March. यहाँ पर मार्च क्या है? यहाँ पर मार्च क्या है? महीने का नाम है, महीने का नाम है मार्च। मार्च के पूर्व हमने इनका प्रयोग किया है। तो यानी महीनों, ये ऋतुओं और वर्षों से पूर्व हम इन किसका यूज़ करते हैं? इन preposition का यूज़ किया जाता है। Example, we took exams in March. हमने मार्च में परीक्षा दी।
अब हम पढ़ेंगे Before का यूज़। Before का अर्थ होता है पूर्व या पहले। Before Before का हिंदी मीनिंग क्या होता है? पूर्व या पहले, यानी अर्लियर there. यानी एग्जाम्पल देखिए, मी Before डिनर। अब अभी हमने पढ़ा कि Before का अर्थ क्या होता है? पूर्व या पहले, भोजन से पूर्व या भोजन से पहले। तो रात के खाने से पहले मुझसे मिलना, मीट मी Before डिनर। यहाँ पर पहले या पूर्व कहना हो वहाँ पर आप Before का यूज़ करेंगे। After, After का अर्थ होता है बाद में या के पश्चात। After का अर्थ होता है बाद में या के पश्चात। Example, meet me after dinner, रात के खाने के बाद मुझसे मिलना। क्या बोल रहे हैं? रात के खाने के बाद मुझसे मिलना। तो मीट मी After डिनर, यानी After मतलब क्या होगा अर्थ? बाद में। During, During का अर्थ होता है के दौरान, किसी समय की निरंतरता के दौरान के अर्थ में During का यूज़ किया जाता है। During का अर्थ होता है किसी निश्चित किसी समय की निरंतरता के दौरान यूज़ किया जाता है। Example, the sun gives us light during the day. सूर्य हमें दिन में प्रकाश देता है, यानी दिन के दौरान सूर्य हमें दिन के दौरान प्रकाश देता है। The the sun gives us light during the day. जब आपको किसी के यानी समय के दौरान की बात करनी हो वहाँ पर आप During का यूज़ करेंगे। हमने एग्जाम्पल पढ़ा, the sun gives us light during the day. अब हम अर्थ होता है तक, का अर्थ होता है तक, समय से पूर्व तक के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। As soon as, not later than में आप By का यूज़ करेंगे। To indicate the meaning of as soon as और not later than, यानी समय से पूर्व तक के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? By का। I shall finish my work by Sunday.
एग्जाम्पल क्या कह रहे हैं? I shall finish my work by Sunday. मैं रविवार तक अपना काम पूरा कर लूँगा। यानी तक की बात कही जाए कि मैं इससे पूर्व ये कर लूँगा, तो वहाँ पर आप बाय का यूज़ करेंगे। I shall finish my work by Sunday. अब हम पढ़ेंगे फॉर का use. F F O R for, for का यूज़। फॉर का यूज़ हम कब करते हैं? To indicate extent of time, यानी समय सीमा को बताने के लिए या समय सीमा को इंगित करने के लिए हम फॉर का यूज़ किया जाता है। फॉर का अर्थ क्या होता है? के लिए। फॉर का अर्थ क्या होता है? के लिए, यानी समय सीमा के अंदर समय सीमा को इंगित करने के लिए फॉर का यूज़ किया जाता है। और फॉर का अर्थ क्या होता है? के लिए। I am going I am going abroad for for a month, यानी जब आपको के लिए की बात करनी हो या हिंदी के सेंटेंस क्या बना इसका, मैं एक महीने के लिए विदेश जा रहा हूँ। जब आपको के लिए के लिए का अर्थ क्या हुआ? फॉर, यानी जब आपको समय सीमा बतानी हो या के लिए अर्थ प्रयोग करना हो वहाँ पर फॉर का यूज़ किया जाता है। I am going abroad for a month. Since, since का प्रयोग कब करते हैं? समय बिंदु से पूर्व से के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में समय बिंदु से पूर्व से का प्रयोग किया जाता है, यानी Since का प्रयोग किया जाता है। Since का प्रयोग हम कब करते हैं? Point of time in perfect and perfect continuous. और फॉर का यूज़ भी उसके लिए यूज़ होता है, perfect and perfect continuous tense में यूज़ किया जाता है। Since का प्रयोग क्या होगा? I have been learning driving since July. मैं जुलाई से ड्राइविंग सीख रहा हूँ। कब से सीख रहा हूँ? जुलाई से। एक परफेक्ट Time दिया है कि मैं जुलाई से ड्राइविंग सीख रहा हूँ, तो यहाँ पर Since का यूज़ होगा।
जब आपको Time समय की अवधि से पूर्व की बात कही जाए वहाँ पर फॉर का प्रयोग करते हैं। एक माह से, दो घंटे से, कुछ समय से, तो वहाँ पर फॉर का यूज़ किया जाता है। और Since का यूज़ यूज़ कब किया जाता है? जुलाई से, रविवार से, अपनी शादी से। जब ऐसी बात कही जाए तब आपको वहाँ पर Since का प्रयोग करना है। I have been learning driving since July. अब हम पढ़ेंगे Through. शुरू के अंत तक के अर्थ में समय से पूर्व इसका प्रयोग किया जाता है। Example, the patient will not live through the night. मरीज रात भर जिंदा नहीं रहेगा। मरीज रात भर जिंदा नहीं रहेगा अर्थात प्रातः काल से पूर्व मर जाएगा। यानी शुरू से अंत तक की बात करनी हो वहाँ पर Through का प्रयोग किया जाता है। Through का प्रयोग कब करते हैं हम? शुरू से अंत तक की बात करने के लिए हम Through का प्रयोग करते हैं। Till, किसी समय तक के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। To indicate up to the time when, up to the time when, किसी समय तक के अर्थ में Till का प्रयोग किया जाता है। Example, I shall wait for you till seven o'clock. मैं सात बजे तक आपका इंतज़ार करूँगा। यहाँ पर क्या बात हो रही है? किसी समय तक। जब आपको किसी समय तक की बात करनी हो वहाँ पर Till का यूज़ किया जाता है। Example, I shall wait for you till seven o'clock. मैं सात बजे तक आपका इंतज़ार करूँगा। अब हम पढ़ेंगे Untill, कि Untill का यूज़ कहाँ करते हैं। Untill का प्रयोग अधिकांशतः उन वाक्यों में किया जाता है जब इससे संबंधित या फ्रेजल वाक्य में पहले आता है। Example, until seven o'clock I waited from him. यहाँ पर Time क्या है तो Untill के बाद ही आ जाएगा। वहाँ पर Till में Time को एंड में कर रहे थे यूज सेंटेंस में, पर यहाँ पर Untill में Time क्या होगा, पहले होगा। Example, until seven o'clock I waited for him. सात बजे तक मैंने उसका इंतज़ार किया।
सात बजे तक मैंने उसका इंतज़ार किया। Until seven o'clock I waited for him. अब हम पढ़ेंगे विथ का यूज़। विथ का यूज़ होता है at the same time as. At the same time as, ठीक उसी समय के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? विथ का प्रयोग। Example, I rise with the sun. I rise with the sun अर्थात सूर्योदय के समय। सूर्योदय के समय यहाँ पे विथ का प्रयोग किया गया है। I rise with the sun, ठीक उसी समय यानी सूर्योदय के समय की बात कही गई है, वहाँ पर विथ का प्रयोग किया है। Within, यहाँ पर विथिन क्यों यूज़ किया जा रहा है? In less than time यानी से कम समय बताने के लिए विथिन का यूज़ किया जाता है। Example, do it within an hour, एक घंटे के भीतर करें, यानी एक भीतर एक घंटे से कम का समय है, वहाँ पर विथिन का यूज़ होगा, यानी से कम की बात कही जाए। अब हम पढ़ेंगे From का use. To indicate the starting of a period of time. यहाँ पर From का यूज़ कब किया जाता है? From का प्रयोग समय अवधि के सम प्रारंभिक बिंदु से पूर्व से के अर्थ में नॉन परफेक्ट टेंस में किया जाता है। Example, John will come to school from Tuesday. John का मंगलवार से स्कूल में स्वागत है। यानी जब आपका समय अवधि के प्रारंभिक बिंदु हो यानी स्टार्ट हो, English में क्या क्या कहेंगे? To indicate the starting of a period of time, यानी Time समय का क्या हो, प्रारंभ ही हो रहा हो यानी स्टार्टिंग ही हो रही हो, वहाँ पर From का यूज़ किया जाता है। Example, John will come to school from Tuesday. To indicate the to indicate the starting of a period of time from का यूज़ किया जाता है।